नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं Bihar Amin की जो वैकेंसी निकाली गई उसके लिए स्पेशल फॉर्म कैसे भरेंगे, Step by Step मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताने वाला हूं। तो मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे फॉर्म को भरना है। तो मैंने जो है एक अलग पोस्ट पे फॉर्म भर के बताया था जिसमें मैंने कवर किया था लिपिक के पोस्ट पे। लेकिन आप में से काफी सारे लोगों ने ये पूछा था कि अमीन की जो वैकेंसी है जिसमें आठ हजार दो सौ चौवालीस पोस्ट है उसके लिए आप फॉर्म भर के बताइए कि उसके लिए हम स्पेशल कैसे फॉर्म को भरेंगे। तो आइए जान लेते हैं कि स्पेशली हम जो है अमीन के लिए फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है। आप में से काफी सारे लोग ये भी पूछे थे कि हमने जो है सिविल इंजीनियरिंग से चार वर्ष ये जो बीटेक होता है वो मैंने किया हुआ, तो क्या मैं फॉर्म भर सकता हूं कि नहीं भर सकता हूं। इसका भी जो है उत्तर इसी वीडियो में मिल जाएगा। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए ताकि आपको सारी जानकारी अच्छे से समझ में आ सके। देखिए, फॉर्म भरने के लिए मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया हुआ है, आप जो है क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं या bcece की वेबसाइट पे आएंगे ना तो यहाँ पे आपको जो है लैंड का यहाँ देखिए एक ऑप्शन में online portal for directorate of land record and survey, इस पे क्लिक करेंगे तो ये वाला पोर्टल खुलेगा और यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। जैसा आप इस पे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुलेगा। अब यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि अपना पोस्ट नेम चूज करिए, तो हम यहाँ पे जो अमीन चूज करते हैं और अमीन के लिए मैं यहाँ पे बताया हूँ कि फॉर्म भर के बताऊंगा, तो अमीन मैंने चूज कर लिया। ये बोल रहा है कि आप मिनिमम फुलफिल जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन करते हैं, तो आपको यहाँ पे यस कर देना है और यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम लिखेंगे। मान लीजिए आपका नाम दीपक है तो इस तरह से दीपक और इसमें फिर से आपको दीपक लिख देना है और लास्ट नेम कुमार है तो कुमार लिख देंगे। अगर बीच में कोई और अक्षर का नाम होता तो वो बीच वाले में रखते हैं हम। अब यहाँ पे ऑटोमेटिक देखिए आपका पूरा नाम आ जाएगा। मोबाइल नंबर यहाँ लिखेंगे, कंफर्म मोबाइल नंबर। यहाँ अपना ईमेल आईडी को लिखना है, दोबारा से ईमेल आईडी को कंफर्म करना है, इस कैप्चा कोड को भरना है, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुली सबमिट हो जाता है। आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड यहाँ पे मिल जाता है। आप इसे क्या करेंगे, नोट कर लेंगे या कॉपी कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद से अब आपको क्या करना है, लॉग इन करना है। तो आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे, पासवर्ड जो आपको मिला वो लिखेंगे, कैप्चा कोड भर के आपको सबमिट करना है। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको पासवर्ड चेंज करने के लिए बोलेगा, तो जो आपको पासवर्ड प्राप्त हुआ है वो पासवर्ड यहाँ लिख देंगे, जो कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिया है। हमको यहाँ पे एक नया पासवर्ड क्या करना है, क्रिएट कर लेना है। नया पासवर्ड बोला गया है आठ जो है कैरेक्टर का होना चाहिए, अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर होना चाहिए। अल्फा न्यूमेरिक मतलब फ्रेंड्स एबीसीडी का अक्षर और एक दो तीन का अक्षर, एट the rate वगैरह ऐसा कुछ नहीं बोला गया, तो आप इसी कंडीशन में क्या करेंगे, आप जो है पासवर्ड को यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद से इस कैप्चा कोड भर के अपडेट करेंगे, आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। पासवर्ड चेंज होते ही इस तरह से लिख देगा कि आपका पासवर्ड रीसेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे क्लिक है टू प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पे दोबारा से लॉगिन करना है, बट जो पासवर्ड यहाँ डालेंगे वो नया आपने जो क्रिएट किया हुआ है वो वाला पासवर्ड आपको आप लिख के लॉगिन करना है। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपकी जानकारी शो होती है। आपको मिलाने में नीचे आना है, यहाँ पे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करते ही पूछ रहा है कि सिलेक्ट मिनिमम एजुकेशनल एलिजिबिलिटी। आपको यहाँ पे देखिए डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, यानी फ्रेंड्स यहाँ पे समझ लीजिए कि जो भी बंदा बीटेक किया हुआ है सिविल इंजीनियरिंग से वो एलिजिबल नहीं है फॉर्म भरने के लिए। यानी जो तीन साल का डिप्लोमा किया हुआ है वही लोग यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर कोई दो साल वाला भी डिप्लोमा किया है ना तो वो नहीं अप्लाई कर सकता है, तीन साल वाला ही डिप्लोमा यहाँ पे बोला गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे समझ लीजिए कि यह वैकेंसी उनके लिए है जो भी बंदा तीन वर्ष वाला जो है सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया हुआ है वही यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। अब पूछ रहा है क्या आप जो है बिहार के निवासी अगर हैं तो हाँ करेंगे, नहीं तो यहाँ पे नो करेंगे। अगर आप बिहार के निवासी हैं तो यस करेंगे तो आपको कैटेगरी चूज करने का ऑप्शन आएगा। अगर आप अदर स्टेट वाले हैं तो फॉर्म भर सकते हैं, तो यहाँ नो करेंगे तो आपको अनरिजर्व में यहाँ पे काउंट करे जाएंगे, आपको कोई रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, बस इतना ही फर्क है। तो अदर स्टेट वाले फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना पूछा गया कि डिसेबल कोटा, विकलांग है तो यस करिए वरना नहीं करेंगे। अब ये पूछ रहा है कि क्या आप जो फ्रीडम फाइटर कोटा जो है क्लेम करते हैं, अगर करते हैं तो यस करेंगे और अपना बताएंगे, नहीं तो यहाँ पे नो करेंगे। आधार कार्ड होल्ड करते हैं, आपको यस करना है, आधार संख्या यहाँ लिख देना है। ऑप्शनल भी है, नहीं भी लिखेंगे छोड़ सकते हैं। जेंडर यहाँ बताएंगे, डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको चूज कर लेना है। यहाँ पे आपको जो है बताना है कि मैरिड है कि अनमैरिड है। यहाँ पे आपको एक बॉडी में पहचान बतानी है, जैसे तिल का निशान, कटा का निशान, फादर नेम, मदर नेम। यहाँ पे आपको अपना प्रॉपर एड्रेस लिखना है, तो यहाँ विलेज लिख देंगे, यहाँ पोस्ट लिख दीजिएगा, यहाँ थाना लिख देंगे, यहाँ राज्य अपना चूज करेंगे किस राज्य से आप बिलोंग करते हैं, यहाँ डिस्ट्रिक्ट खुल के अगर डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ब्लॉक आपको बताना है कि आप कौन से जो है ब्लॉक से आते हैं, ब्लॉक के बाद पिन कोड लिख देंगे। और यहाँ पे आपको परमानेंट एड्रेस पूछ रहा है तो परमानेंट एड्रेस यहाँ पे आपको लिख देनी है। एप्लीकेशन फी यहाँ पे ऑटोमेटिक शो करेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो कैटेगरी चूज किया हुआ है एसटी चूज किया हुआ है, तो एसटी वाले के लिए यहाँ पे देखिए आपको जो है चार सौ रुपये एप्लीकेशन फी यहाँ पे अमाउंट में शो हो रहा है। सपोज अगर हम, हम जनरल चूज करते हैं तो जनरल का यहाँ पे देख लेते हैं कितना अमाउंट शो होता है। यहाँ पे हम नो करते हैं, अब देखिए इसका आठ सौ रुपया शो होता है। तो आपको समझ एस सी एस टी के लिए यहाँ पे चार सौ रुपये, general E W S B C B C के लिए यहाँ पे आठ सौ रुपये एप्लीकेशन फी आपको लगने हैं। तो आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या करना है फ्रेंड्स, चूज करना है। अब यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते ही अगले स्टेप में आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जानकारी भरनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए दसवीं क्लास की जानकारी मांग रहा है, उसको से बोर्ड का नाम, इंस्टीट्यूट टाइप गवर्नमेंट था कि प्राइवेट था, और आप किस राज्य से पास किए थे, पासिंग डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखेंगे, पासिंग ईयर बताएंगे, और यहाँ पे परसेंटेज है कि सीजीपीए है, तो अगर आपका परसेंटेज तो परसेंटेज चूज करेंगे। और उसके बाद इधर स्क्रॉल करेंगे थोड़ा सा, तो यहाँ पे आपको देखिए बता पूछ रहा है कि ऑब्टेन मार्क, कितना आपको मार्क्स मिला था, मैक्सिमम कितना का था, परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर आपका सीजीपीए तो सीजीपीए चूज करेंगे ना तो उसको कन्वर्ट करके परसेंटेज में आपको बताना होगा। तो अपने अकॉर्डिंग जानकारी भरेंगे। उसके बाद से यहाँ पे आपको देखिए आ रहा है क्या, तो बारहवीं की जानकारी भरने के लिए, तो बारहवीं की जानकारी आपको भरनी है। अगर आप बारहवीं पास किए हैं तो भरिए, नहीं किए तो इसे छोड़ सकते हैं। कोई कोई होता है कि दसवीं के बाद तुरंत डिप्लोमा में एडमिशन ले लेते हैं तीन साल वाला, तो अगर आप बारहवीं किए हैं तो भरिए, नहीं किए तो इसे छोड़िए, और उसके बाद से आपको डिप्लोमा वाली जानकारी भर देनी है। तो डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग पूछ रहा है तो सिविल इंजीनियरिंग डिप्लोमा के बारे में जानकारी भरेंगे। अगर मान लीजिए डिप्लोमा के बाद से आपने बीटेक वगैरह किया है या और कोई एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है, हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो उसकी भी जानकारी यहाँ पे भरने का ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पे मान लीजिए सपोज आप सिविल जो है किस कॉलेज से किया है, किस यूनिवर्सिटी से किया है, उसका नाम लिख देंगे, इंस्टीट्यूट किस प्रकार का था, प्राइवेट था गवर्नमेंट था, पासिंग ईयर और passing district, sorry passing state, मतलब किस राज्य से आपने डिप्लोमा किया वो, और पासिंग डिस्ट्रिक्ट, इस तरह से आप भर देंगे। अब यहाँ पे आपको सेमेस्टर डिटेल्स भरनी है। तो देखिए यहाँ पे आपको सेमेस्टर वाइज भी जानकारी को भरनी है, जैसे कि छह सेमेस्टर आपका होगा। तो यहाँ पे देखिए स्पेशल कैरेक्टर एंड ये सब आपको नहीं अलाउ है, यहाँ पे ये जानकारी बताया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सेमेस्टर वन का जो है सर्टिफिकेट नंबर आपको मिला होगा, मार्क्स उसमें कितना में कितना मिला, परसेंटेज आएगा। फिर आपको जो है semester two, semester three, four, five, six, six semester का होता है डिप्लोमा।
तो वो आपको यहाँ पे सिक्स सेमेस्टर की सारी जानकारी आपको भरनी है, उसका सर्टिफिकेट नंबर कितना में कितना मिला हुआ है और कितना परसेंट आपका बन रहा है, उसके बाद से वैलिडेट करके सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अब अगले स्टेप में फ्रेंड्स आपको जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होता है। डॉक्यूमेंट्स में देखिए फोटो यहाँ पे अपलोड करनी है जो कि 20 से 50 के के बीच होनी चाहिए। इसके वजह से सिग्नेचर अपलोड करनी है। फिर आपको जो है दसवीं क्लास का पासिंग सर्टिफिकेट, पासिंग सर्टिफिकेट ही मांग रहा है फ्रेंड्स, मार्कशीट नहीं मांग रहा है। यहाँ मार्कशीट मांग रहा है, देखिए नीचे वाले में दसवीं क्लास का मार्कशीट मांग रहा है। फिर यहाँ पे डिप्लोमा का पासिंग सर्टिफिकेट और डिप्लोमा का मार्कशीट, उसके वजह से यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट और यहाँ पे रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। तो आपको इस तरह से जो है डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करनी है। देखिए फोटो सिग्नेचर जो है आपको जेपीजी में अपलोड करनी है। बाकी जितने भी डॉक्यूमेंट्स है दसवीं का, डिप्लोमा का, कास्ट या जाति, ये सब जो है आपको क्या करना है पीडीएफ में अपलोड करनी है। 500 केबी से लेकर 2 एमबी के बीच आपको फाइल बनाना है और आपको अपलोड करना है। इसके बाद इस कैप्चा कोड भर के सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते ही आपको यहाँ पे जो है पेज प्रीव्यू खुलेगा। आप जानकारी को अच्छे से वेरीफाई करेंगे कि जो भी आपने जानकारी दी है सब चीज आपने सही दिया है, उसको से यहाँ एग्री करेंगे। फिर यहाँ पे फोटो के पास भी आपको कंफर्म कर देना है कि आपका फोटो है और उसके बाद यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक करनी है। फाइनल सबमिट पे क्लिक करने के बाद से ओके करेंगे। ओके करते हैं फ्रेंड्स आपका यहाँ पे इस प्रकार से एप्लीकेशन फीस शो होगा। आपको अगेन कैप्चा कोड भरने के लिए ऑप्शन बोलेगा, आपको कैप्चा कोड भर के सबमिट करना है, ओके करना है। ओके करते हैं फ्रेंड्स आपको पेमेंट गेटवे पे लेकर जाएगा और आपको जो है जो भी अमाउंट लग रहे हैं वो पेमेंट यहाँ पे जमा कर देनी है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आपको जो है अमीन की वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई करना है। मुझे उम्मीद है कि आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। 8244 पदों पे डिप्लोमा होल्डर्स के लिए बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है। अगर आप डिप्लोमा होल्डर हैं या आपका कोई दोस्त है तो आप उनको जरूर बताइए कि इस तरह की वैकेंसी के लिए जरूर वो फॉर्म को भरे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।